नमस्कार साथियों, मैं आर के सिंह आप सभी का संस्कृति आईएएस के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम अपने करंट अफेयर एनालिसिस में बात करेंगे जीटीसी इंडेक्स की, यानी कि जो Global Talent Competitiveness Index जारी हुआ है, इसी के विभिन्न पहलुओं की हम चर्चा करेंगे। तो अब देख लेते हैं कि आखिर ये न्यूज़ क्या है। तो क्या है कि ये इंडेक्स जारी हुआ है और इस इंडेक्स की चर्चा अलग-अलग समाचार पत्रों में देखी गई है। उन्हीं समाचार पत्रों में से एक समाचार पत्र की हेडलाइंस को हम अपने विश्लेषण का आधार बनाएंगे। हेडलाइंस क्या है कि India slide sharply on global talent competitiveness index, worst among the BRICS group. तो ये न्यूज है और ये इसकी हेडलाइंस है और इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो अब देख लेते हैं कि आज हम प्रमुख रूप से कौन सी प्रमुख बिंदुओं की चर्चा करेंगे। तो फिर इस इंडेक्स के बारे में देखेंगे कि आखिर ये चर्चा में क्यों है, और फिर देख लेंगे कि इस रिपोर्ट से संबंधित प्रमुख बातें कौन सी है और इसमें कौन शामिल है, इसके टॉप मोस्ट कंट्री कौन है, भारत की पोजीशनिंग क्या है और जो ब्रिक्स कंट्रीज है इनकी रैंकिंग क्या है। और सबसे अंत में देखेंगे कि जो भारत की बढ़ती रैंकिंग है इसके पीछे प्रमुख कारण कौन से हैं, और फिर इस पे एक प्रश्न ले लेंगे। तो अब बढ़ते हैं अपने चर्चा के तरफ। तो ये न्यूज़ आखिर चर्चा में क्यों है? तो जो जीटीसी इंडेक्स जारी हुआ है इसमें क्या है कि भारत का जो पोजीशन है, जो रैंकिंग है, वो 103 है, यानी ये क्या है, काफ़ी नीचे की रैंकिंग है और इसी कारण से ये चर्चा में है। साथ ही अब बात कर लेते हैं कि जो ये जीटीसी इंडेक्स या रिपोर्ट जारी हुआ है इससे संबंधित कुछ प्रमुख बातों की। तो ये क्या है, इसका ये दसवां संस्करण है, यानी कि जो पहला संस्करण प्रकाशित हुआ होगा वो 2013 में हुआ होगा और इस वाले संस्करण में क्या है कि विश्व के कुल 134 देशों को शामिल किया गया है, यानी कि इतने देशों की रैंकिंग इसमें दर्शाई गई है। अब बात कर लेते हैं कि इसे कौन निर्मित करता है, यानी ये रिपोर्ट कौन बनाता है। तो क्या है कि इनसीड बिजनेस स्कूल के एडोको ग्रुप और जो गूगल है, ये दोनों मिलकर इस रिपोर्ट्स को या इस जीटीसी इंडेक्स को बनाते हैं। तो इस तरह से क्या है कि हमने देख लिया कि कौन इसको निर्मित करता है। अब बात करें कि इस इंडेक्स में सबसे पहले पायदान पे कौन से देश हैं, तो जो टॉप थ्री कंट्रीज हैं उसमें पहला नाम है सिंगापुर का, दूसरा स्विट्जरलैंड का और तीसरा यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ये इसकी टॉप थ्री रैंकिंग थी। अब बात कर ले कि जो टॉप टेन कंट्रीज कौन है जिनकी रैंकिंग टॉप टेन में है, तो उसमें नाम है Denmark, Netherland, Finland, Norway, Australia, Sweden, United Kingdom. ये टॉप टेन कंट्रीज हैं और इसी में भारत क्या है कि एक सौ स्थान पर है। अब बात कर ले कि जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं उनकी पोजीशन क्या है इस इंडेक्स में, तो चाइना चालीसवें स्थान पर है, रसिया का स्थान बावनवा है यानी 52, और दक्षिण अफ्रीका सिक्सटी एट्थ पोजीशन पे है, और ब्राजील का जो पोजीशन है वो सिक्सटी नाइन्थ है, और भारत जो है वो 103, ये 103वें पोजीशन पे भारत की रैंकिंग है। और कुछ ऐसे भी देश हैं जो अन्य मामलों में भारत से तो पिछड़े हैं, लेकिन इस इंडेक्स में क्या है कि इनकी रैंकिंग भारत से अच्छी है। ऐसे अगर देशों की बात करें तो Rwanda, Paraguay, Tunisia, Namibia, Bolivia, Ghana, El Salvador, Gambia, Kenya, Morocco, इस तरह की देश हैं जो अन्य मामलों में तो भारत से पिछड़े हैं, लेकिन इस रैंकिंग में इनकी पोजीशन इंडिया से अच्छी है। अब बात कर ले कि जो ये जीटीसी इंडेक्स है ये क्या है, तो सबसे पहली बार इसको वर्ष 2013 में प्रकाशित किया गया और ये हर वर्ष प्रकाशित होता है, यानी हर वर्ष प्रत्येक वर्ष ये रिपोर्ट्स या इंडेक्स जारी किया जाता है। और इसका उद्देश्य क्या होता है कि प्रतिभा के लिए जो प्रतिस्पर्धा करने के लिए जो देश हैं उनकी क्षमता क्या है, उस क्षमता को ये इंडेक्स मेजर करता है यानी मापता है। तो ये इसका उद्देश्य था। अब बात कर लेते हैं कि जो ये रिपोर्ट्स बनती है ये किस आधार पर बनती है। तो ये क्या है कि मुख्य रूप से छह बातों पर ध्यान दिया जाता है और उन्हीं आधार पर ये इंडेक्स निर्मित किया जाता है। पहला क्या है कि प्रतिभा को सक्षम बनाना, दूसरा प्रतिभा को कितना वो आकर्षित कर रहा है देश, तीसरा अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने में उसका कितना योगदान है, और फिर प्रतिभा को विकसित करने में उसका योगदान क्या है, और जो व्यवसाय है और जो तकनीकी कौशल है उसमें उसकी स्थिति क्या है, और साथ ही क्या है कि जो वैश्विक ज्ञान कौशल है उसमें वो कितना योगदान दे रहा है। तो ये इसके छह पिलर है जिसके आधार पर यह रिपोर्ट बनाई जाती है। साथ ही जो ये सूचकांक है ये दो उप सूचकांकों का उपयोग करता है, जिसमें क्या है, पहला इनपुट और दूसरा आउटपुट। इससे संबंधित कुछ प्रमुख बातें हैं। अब देख लेते हैं कि जो भारत की रैंकिंग है वो इतना नीचे क्यों है, यानी बढ़ती रैंकिंग के पीछे प्रमुख कारण क्या है। तो भारत में क्या है कि कौशल विसंगति देखी जाती है। इस भारत में क्या है कि कौशल में बड़ा ही अंतर है, अलग-अलग लोगों का कौशल वेरिएशन अधिक है। साथ ही क्या है कि कुशल कर्मचारियों को खोजने में क्या है कि अभी भी हमारा देश पिछड़ा हुआ है, और रोजगार का जो योग्यता है उसमें हमारी कमी प्रदर्शित होती है। और साथ ही क्या है कि व्यावसायिक और जो तकनीकी कौशल है वो भी हमारे देश में कम है। इस कारण से क्या है कि हमारा देश इस जीटीसी रैंकिंग में पिछड़ा हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि आज के चर्चा पर एक प्रश्न की। प्रश्न क्या है कि वैश्विक जो प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट है ये किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? विकल्प है आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, बी व्यापार विकास संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन, और सी है विश्व आर्थिक मंच, और डी है विश्व बैंक। तो इस तरह से ये प्रश्न है। तो आज की चर्चा में इतना ही। नए चर्चा में हम एक नए विषय के साथ हाजिर होंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद। Thanks, thanks for watching.